Health tec channel पे आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको oflomac 200 mg tablet के बारे में जानकारी देंगे। इस वीडियो में जानेंगे कि इस tablet का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके डोज के बारे में, इसकी मार्केट प्राइस कितनी है और इसके कंटेंट, साइड इफ़ेक्ट, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको oflomac 200 mg tablet के बारे में पूरी तरह से जानकारी मिल सके। तो oflomac 200 mg tablet, इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो इसकी मार्केट प्राइस अस्सी रुपये है और ये 10 tablet का एक स्ट्रिप आता है। और समय के साथ साथ इस tablet की मार्केट प्राइस बढ़ती रहती है। और इसके कंपनी की बात करें तो इसको मैकलियार्ड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। तो आइए जान लेते हैं oflomac 200 mg tablet के कंटेंट के बारे में, इसमें क्या क्या मिलाया गया है। तो इस tablet में ofloxacin होता है जो कि प्रत्येक tablet में 200 mg होता है। तो आइए जान लेते हैं oflomac tablet के यूजेस के बारे में, इस tablet का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है। तो ofloxacin जो कि एक एंटीबायोटिक है, इसका इस्तेमाल बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है। यह फ्लोरोक्विनोलोन ग्रुप की दवा है। यह ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव दोनों प्रकार की बैक्टीरिया को मारती है। तो इसके यूजेज की बात करें तो इसका इस्तेमाल निमोनिया, ब्रोंकाइटिस, इन सबको ठीक करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा किसी के फेफड़ों में इन्फेक्शन हो गया हो या वायु नली में इन्फेक्शन हो गया हो तो उसे भी ठीक करने के लिए इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा यूटीआई यानी कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। पेशाब से संबंधित जो समस्याएं होती हैं, जैसे कि बार बार पेशाब होना या पेशाब में जलन महसूस होना या पेशाब करते समय दर्द महसूस होना या पेशाब नली में कहीं पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाना, तो इन सबको ठीक करने के लिए इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा स्किन इन्फेक्शन में भी इस tablet का इस्तेमाल होता है। त्वचा में कहीं पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो, त्वचा में सूजन या लालीपन आ गया हो या त्वचा में दाने निकल गए हों तो उन सबको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल हड्डियों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन को भी ठीक करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा नाक, कान या गले में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो, टॉन्सिल की समस्या हो या गले में खराश हो, खांसी आ रही हो तो उनको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा पीआईडी यानी कि पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ में भी इसका इस्तेमाल होता है। और इसके अलावा अगर प्रोस्टेट ग्रंथि में सूजन आ गया हो तो उसे भी ठीक करने के लिए इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर किसी को दस्त की समस्या हो या किडनी में इन्फेक्शन हो तो उसे भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर किसी को टाइफाइड फीवर हो या नॉर्मल फीवर हो तो उसे भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा किसी को फोड़ा फुंसी हो गया हो या कहीं पे चोट लग गया हो जिसमें ब्लीडिंग हो रहा हो तो उसे भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सब oflomac 200 mg tablet के मुख्य मुख्य यूजेज हैं। इसके अलावा भी कई अन्य प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। तो आइए जान लेते हैं इसके डोज के बारे में, oflomac 200 mg tablet को कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए।
तो इस tablet का जो नॉर्मल डोज है एक एडल्ट व्यक्ति के लिए, वह एक गोली सुबह और एक गोली शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं। इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लेना चाहिए, तभी इस tablet का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि डोज जो है एज और वेट के हिसाब से अलग अलग होता है। और आइए जान लेते हैं oflomac tablet के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो इस tablet के साइड इफ़ेक्ट जैसे कि जी मचलाना, उल्टी होना, इसके अलावा सर दर्द होना, पेट दर्द होना, दस्त की समस्या, पेट में गैस बनना और इसमें मौजूद कंटेंट से किसी को एलर्जी है तो एलर्जिक प्रॉब्लम हो सकते हैं, जैसे कि शरीर में खुजली होना, दाने निकलना, लाल चकत्ते होना। तो ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं, सभी को नहीं होते हैं। कुछ सावधानियों की बात करें तो प्रेग्नेंट वोमेन्स और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को इस tablet का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और जिन लोगों को लीवर या किडनी से संबंधित समस्या है उन्हें भी इस tablet का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और इस tablet का इस्तेमाल जो लोग कर रहे हैं अल्कोहल का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।